हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड मध्यमा परीक्षा के रिगार्डिंग कि आपका ऑफिशियल एग्ज़ाम कब, एग्ज़ाम डेट कब आने वाले हैं या आपका एग्ज़ाम डेट आ गए हैं या आपका एग्ज़ाम कब से शेड्यूल किए जाएँगे और आपका एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, ये सारी बातें हम इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही ये भी बताएँगे कि आपका एडमिट कार्ड कब मिलने वाले हैं। तो इन सारी चीज़ों पे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो जैसे कि आप सबका एग्ज़ाम जितने भी झारखंड झारखंड बोर्ड का अभ्यर्थी हैं जो इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं, लगभग आठ हज़ार के आसपास में स्टूडेंट इस बार फॉर्म फिल किए हैं। तो आठ हज़ार जो स्टूडेंट इस बार एग्ज़ाम देंगे झारखंड संस्कृत बोर्ड से, उन सारे स्टूडेंट को एग्ज़ाम की प्रतीक्षा है। बहुत दिनों से बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि आपका एग्ज़ाम वैसे ऑफिशियल साइट पे दिया है कि मार्च में ही ले लेना था, लेकिन अभी तक आपका अप्रैल भी बीता, मई भी बीता, जून भी जून भी बीतने को ही है। तो भी आपका मतलब अढ़ाई अढ़ाई तीन महीना आपका एग्ज़ाम डिले देखने को मिल रहा है। तो सारे स्टूडेंट तो परेशान हैं ही। तो इसी के रिगार्डिंग हम आपको बताने वाले हैं कि आपके ऑफिशियल एग्ज़ाम डेट के बारे में। जैसे कि बिहार मध्यमा एग्ज़ाम था तो वो अपना एग्ज़ाम भी ले लिया, रिज़ल्ट भी दे दिया और आपका भी संभावना है बहुत जल्द आपका एग्ज़ाम लिए जाएँगे, क्योंकि एलेवेंथ में अब नामांकन शुरू हो गया है। बिहार बोर्ड जो एलेवेंथ में नामांकन है वो करने ही करने जा रहे हैं, वही एक दो दिन में स्टार्ट होने जा रहा है। तो आप लोग, अब आप लोग का एग्ज़ाम मस्ट ज़रूरी हो गया है आपके बोर्ड का कि आपका एग्ज़ाम अब शेड्यूल कराए ही जाएँगे। वैसे अभी ऑफिशियल कोई भी डेट जारी नहीं किया गया है आपके ऑफिशियल साइट पे। हमने आपका ऑफिशियल साइट जेएसी का जेएसी का साइट खोल के देखे थे, लेकिन उस पर कोई भी अभी तक डेट नहीं दिया गया है कि आपके एग्ज़ाम के रिगार्डिंग। लेकिन अब आपका एग्ज़ाम ले लिया ही जाएगा, क्योंकि इस महीना के अंत में आपको एग्ज़ाम कन्फर्मली लिया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे बोर्ड में एडमिशन स्टार्ट हो चुका है। जैसे बिहार बोर्ड है तो वो अपना एलेवेंथ का एडमिशन शुरू कर चुका है, तो इसमें भी बहुत सारे बच्चे आपका एडमिशन लेते हैं। तो झारखंड बोर्ड का भी बहुत सारे बच्चे एडमिशन लेते हैं, तो उनके लिए भी मतलब ज़रूरी हो जाता है कि आपका रिज़ल्ट या मार्कशीट तैयार करके दे। और जैसे ही आपका एग्ज़ाम लिए जाएँगे, आपका एग्ज़ाम बहुत लंबा चलने वाला नहीं है, मात्र चार दिन का एग्ज़ाम चलेगा, मात्र चार डेज में आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा।
तो आपको मतलब प्रिपेयर रहना है, पूरी तरीके से अच्छी तैयारी करके रखना है, क्योंकि जस्ट आपका एडमिट कार्ड आएगा, एडमिट कार्ड और समझिए एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम के बीच में मात्र पाँच छः दिन का ही गैप रहेगा। तो इस तरीके से आप तैयारी में ढील मत दीजिएगा, जितना अच्छा से हो सके उतना अच्छा से तैयारी करिए, क्योंकि अब आपका एग्ज़ाम तो लेना ही पड़ेगा। आपके मतलब जो भी बोर्ड मेंबर है उनको अब आपका एग्ज़ाम शेड्यूल करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे बोर्ड ने अपना एलेवेंथ का नामांकन भी शुरू कर दिया है। तो यदि आपका नामांकन, बहुत सारे स्टूडेंट तो नामांकन कराएंगे ही एलेवेंथ में, तो जब तक आपका ओरिजिनल मार्कशीट नहीं आता तब तक तो आपका नामांकन शुरू होगा नहीं। इसलिए अब ज़रूरी हो जाता है कि आपका आपका एग्ज़ाम बहुत जल्द शेड्यूल कर ही दिया जाएगा। इसलिए आप अपने तैयारी को अच्छे तरीके से जारी रखें, क्योंकि अब आपका एग्ज़ाम लेना तो तय ही है, लेकिन आप अपने तैयारी में ढील मत दीजिएगा, क्योंकि नहीं तो ऐसे ही हो जाएगा। बिहार बोर्ड, बिहार जो झारखंड के, बिहार मध्यमा के जो बच्चे थे उन्हीं के जैसे आपका भी हो जाएगा, क्योंकि बिहार मध्यमा के रिजल्ट बहुत ख़राब गया है। पंद्रह हज़ार स्टूडेंट फॉर्म भरे थे और ग्यारह हज़ार एपीयर हुए थे, जिसमें से मात्र दो हज़ार स्टूडेंट को ही फर्स्ट मिला है और सड़सठ स्टूडेंट को सेकंड और दो हज़ार स्टूडेंट को थर्ड और दो हज़ार स्टूडेंट फेल कर गया है। तो आप समझ सकते हैं कि कि आपका किस तरह से इसका डाटा है कि कितना कम फर्स्ट हुआ है। तो इसलिए और आपका तो टाइम भी मतलब लंबा चला है, तैयारी करने का भी टाइम मिला है, तो आप अपने मतलब तैयारी को अच्छे से पकड़ बना के रखिए और इस महीना के लास्ट में आपका एग्ज़ाम शेड्यूल होना ही तय है। तो आप प्रिपेयर रहिए और जैसे ही एडमिट कार्ड या कोई भी चीज़ जारी होंगे तो हम आपको ज़रूर बताएंगे।